आज मैं बनाने लगे हूँ स्टिंग वाला चिकन जो के बहुती है सान तरीके से बन जेगा यह मैंने एक प्याली नहीं ले लिया एक प्याली हमने इसमें ड़ें डालना है एक चमचीस में नमख डाल दूगी एक चमचीस में नमखा डाल दूगी एक चमचीस में मैंने तिका मसाला डालंगी मैं शान का इस्तामाल कर रही हूँ आप कोई भी कंपनी का इस्तामाल कर सकते हैं दो चमचीस में में नतिका मिसाला डाल दिये दो चमचीस में चिली सोच डाल दूगी दो यी चमचीस में मैं सोयसोच डाल दूगी दो यी चमचीस में मैं सिरका डाल दूगी आप चिकन इसमें डाल देंगे, एक चमज मैंने इसमें लसन का डाल दिये, इसको अच्छे से आप मिस्क्स कर लेंगे, इसको तक्रीबन मैं दो गंटे के लिए इसको मैं रिरेंट करके रख दूँगी, दो गंटे हो गया हैं, अब मैं प्रेशर में आईल डाल ओगी थोड़ा सा, तक्रीबन तीन चमज में मैंने आईल डाल लिया है, इसको अब सारे अच्छे से फिला लेंगे, अब साती इसमें चिकन डाल दूँगी, यह बहुती ज्यादा मज़ेका स्ट्रीम वाला गोश्ट बनता है, आब बार से तना महँगा हम लोग लेके आते हैं, तो यह गर में बहुती है, सांती के से बन जाता है, इसमें मैं डाल दिया है, इसको अब बंद कर दूँगी, इसको तक्रीबन पा हो गया है, अब इसको मैं थोड़ा सा जरा पानी खुशे कर लोगी, इसमें थोड़ा सा पानी अभी है, दही का, इसको अब अच्छे से खुशे कर लिया है, साथ इक मैंने कोला ले लिया है, अब इसको मैं कोले का दम लगा दूँगी, इसमें कोला राक दिया है, इसको मिशाला किसे नहीं मज़े का लाग रहा है वो बिलकुल बहार वाला टेस्ट है आप इसको बना के जूर ट्राइक करें जैसे कि अगर रमजान है तो रमजान में हम लोग कहते हैं को कोई चार्ट पड़ा को जल्दी से कुछ चीज बांचे असान तरीके से यह बना सकते हैं सब्सक्राइब करें लाफीज जजा करें